गुड मॉर्निंग सेकंड क्लास बेटा, मैंने आप लोगों को इंग्लिश ग्रामर में चैप्टर नंबर सिक्स पढ़ाया था। चैप्टर का टाइटल था हमारा नंबर, ठीक है? इस चैप्टर के बारे में डिस्क्रिप्शन मैंने आपको इससे पहले वाली वीडियो में और लाइव क्लास में भी दे दिया है। तो अभी हम लोग इस चैप्टर की एक्सरसाइज डिस्कस करेंगे। इस चैप्टर में जो पेज नंबर ट्वेंटी फोर पर जो एक्सरसाइज है, ये मैं आप लोगों को ऑलरेडी सेंड कर चुकी थी। अगर आपने ये वर्क अभी नहीं किया है तो आप इससे पहले वाले पीडीएफ में से देखकर ये वर्क अपने बुक में और नोटबुक में कंप्लीट कर लेना, ठीक है? ये एक्सरसाइज मैं आपको ऑलरेडी सेंड कर चुकी थी। अभी मैं आप लोगों को इसी चैप्टर का दूसरा एक्सरसाइज करवा रही हूँ, ठीक है? अब इसमें क्या करना है, ये देखिए। फर्स्ट है write the plural form of the words given below in the space, यानी कि ये जो दिए हुए हैं इन वर्ड्स का हमें क्या लिखना है, प्लूरल लिखना है। अब अगर आप लोगों को ध्यान हो तो मैंने आपको बताया था सिंगुलर क्या होता है, प्लूरल क्या होता है। जब हम किसी भी चीज़ की या किसी भी इंसान की या किसी भी जगह की बात करें, अगर वो नंबर में वन है, सिर्फ एक ही है, तो वो क्या होता है, सिंगुलर। और जब वो नंबर में ज़्यादा है, यानी एक से ज़्यादा है, तब वो क्या होता है, प्लूरल। अगर एक है तो सिंगुलर और एक से ज़्यादा है तो प्लूरल। तो अभी हमें इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि ये जो वर्ड्स दे रखे हैं इनका प्लूरल लिखो। ये जो वर्ड्स हैं ये सिंगुलर हैं और हमें इसका क्या लिखना है, प्लूरल लिखना है, यानी एक से ज़्यादा बनाना है। तो देखो, अगर एक डायनेमो है तो हम उसे सिर्फ डायनेमो ही कहते हैं, और अगर प्लूरल में चेंज करना है, एक से ज़्यादा बनाना है, तो उसको क्या कहते हैं, डायनेमोज। हमने क्या किया, इसमें एस को ऐड कर दिया तो ये प्लूरल बन गया। इस स्पेलिंग में मैंने एस और ऐड कर दिया तो वो बन गया डायनामोज, तो ये सिंगुलर था और ये प्लूरल हो गया। अब देखो यहाँ पर सेकंड है आर्मी, ठीक है। अब आर्मी का प्लूरल कैसे बनेगा, आर्मीज, ठीक है, ये आपको लर्न करना पड़ेगा। स्काई का प्लूरल कैसे बनेगा, skies. M A N man दिया हुआ है, अगर एक आदमी है तो एम ए एन मैन, और अगर एक से ज़्यादा है तो एम ई एन मैन, ठीक है। बिलीव ये सिंगुलर है तो इसका प्लूरल होता है बिलीव्स, ठीक है। हीरो ये सिंगुलर है तो इसका प्लूरल होता है हीरोज। नेक्स्ट है कंट्री, जब एक देश की बात कर रहे हैं तो कंट्री, और एक से ज़्यादा देश की बात कर रहे हैं तो क्या कहेंगे, कंट्रीज। एट्थ है पियानो, और पियानो का अगर प्लूरल होगा तो पियानोज। नाइन्थ है लॉरी, और लॉरी का अगर प्लूरल होगा तो लॉरीज। टेंथ है वैली, वैली का अगर प्लूरल होगा तो क्या हो जाएगा, वैलीज, ठीक है। अब देखिए, match the singular and plural noun one is done for you. अब हमें क्या करना है, सिंगुलर और प्लूरल को मैच करना है। यहाँ पे जो दे रखे हैं ये सिंगुलर है और जो यहाँ है वो प्लूरल है, ठीक है। तो देखो, जब अगर एक दांत की बात करेंगे तो टूथ, और अगर एक से ज़्यादा दांत की बात करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, तीत।
अब सेकंड देखो शीप तो शीप प्लूरल में भी शीप ही रहता है। अब यहाँ देखो थर्ड है वाइफ तो वाइफ का प्लूरल क्या हो जाएगा? वाइफ्स ठीक है? यहाँ है फोर्थ थीफ थीफ का प्लूरल क्या हो जाता है? थीव्स फिफ्थ है चाइल्ड चाइल्ड का प्लूरल क्या हो जाएगा? चिल्ड्रेन यानी जब एक बच्चा है तो चाइल्ड एक से ज़्यादा है तो चिल्ड्रेन सिक्स है, ये देखो हाफ़ और हाफ़ का प्लूरल क्या हो जाएगा? हाफ्स सेवेंथ है ऑक्स ऑक्स का प्लूरल क्या हो जाएगा? ऑक्सन एट है डियर तो डियर डियर ही रहेगा, ठीक है? प्लूरल में भी डियर ही रहेगा। नाइन्थ है वुमेन वुमेन का प्लूरल क्या हो जाएगा? विमेन एम ई एन ठीक है? टेन है man M N man और उसका प्लूरल क्या हो जाएगा? एम ई एन मैन ठीक है? तो ये सिंगुलर थे और हमने उसके उसके प्लूरल से मैच कर दिया। नेक्स्ट है circle the correct plural noun अब हमें क्या करना है? हमें टू ऑप्शंस गिवन है, हमें करेक्ट ऑप्शन पे टिक करना है। जो प्लूरल होगा उस पे, ठीक है? तो देखो द फ़ोटो या फिर फ़ोटोज़ आर नाइस जब एक फ़ोटो होता सिंगुलर होता, तब तो हम फ़ोटो पे टिक करते पर हमें यहाँ पर किसको टिक करने का है? प्लूरल को टिक करने का है। और प्लूरल क्या है? एक से ज़्यादा क्या है? फ़ोटोज़ इसलिए हमने फ़ोटोज़ पे टिक किया। नेक्स्ट देखो द मैंगोज या फिर मैंगोज स्पेलिंग अलग अलग है देखो आर इन द बास्केट तो हम क्या लिखेंगे? Mangoes M A N G O E S mangoes तो हमने मैंगोज पे टिक किया। नेक्स्ट देखिए। नेक्स्ट है द फॉक्स या फिर फॉक्सेस वर क्लेवर अब एक फॉक्स होता, अगर सिंगुलर होता, तब तो हम फॉक्स पे टिक करते, लेकिन हमें तो प्लूरल पे टिक करना है, इसलिए हमने फॉक्सेस पे टिक किया। नेक्स्ट है द थीफ या फिर थीफ वर रनिंग तो अब देखो थीव्स प्लूरल क्या है? थीव्स है, इसलिए हमने थीव्स पर टिक किया। फिफ्थ है द बर्ड्स या birdies are on the branch तो हमने बर्ड्स पर टिक किया। एक बर्ड होती तो हम बर्ड करते, लेकिन यहाँ पर प्लूरल पर टिक करना है तो ये बर्ड्स है, ठीक है? ये हो गया। अब इसमें देखिए हमें क्या करना है। Change the underline words one is done for you write S for singular in the space and P for plural in the box given हमें क्या करना है? हमें ये जो अंडरलाइन किए हुआ है, उसको चेंज कर देना है। अगर वो प्लूरल है तो सिंगुलर में कर देना है और अगर सिंगुलर है तो प्लूरल में कर देना है। साथ ही साथ हमें चेंज करने के बाद यहाँ लिखना भी है। अगर सिंगुलर है तो हम एस लिखेंगे और अगर प्लूरल है तो हम पी लिखेंगे, है ना? तो देखो फ़र्स्ट दिया था हमें प्लीज़ गिव मी पेन्स तो ये प्लूरल है क्योंकि यहाँ पेन्स है तो इसका सिंगुलर क्या हो जाएगा? पी ई एन पेन तो ये सिंगुलर में हमने बदला, इसलिए हमने यहाँ एस लिखा। नेक्स्ट देखिए फ्लाई तो फ्लाई क्या है? सिंगुलर है और इसका प्लूरल क्या हो जाएगा? फ्लाइज ठीक है? तो हमने प्लूरल में बदला, इसलिए हमने यहाँ पी लिख दिया।
नेक्स्ट है man M A N man तो एम ए एन मैन का प्लूरल क्या होता है? एम ई एन मैन तो हमने यहाँ पर एम ई एन मैन कर दिया। अब क्योंकि हमने सिंगुलर को प्लूरल में बदला है, इसलिए हमने यहाँ पर पी लिख दिया। फोर्थ है the goose were in the water तो हमें अंडरलाइन क्या दे रखा है? गूज तो गूज का प्लूरल क्या होता है? गूज तो सिंगुलर है और गूज का प्लूरल होता है गीज तो गीज को हमने चेंज किया था, इसलिए हमने यहाँ प्लूरल लिख दिया। ठीक है? नेक्स्ट है वाइफ्स वाइफ्स क्या है? प्लूरल है और इसका सिंगुलर क्या होगा? वाइफ तो ये सिंगुलर था, इसलिए हमने यहाँ पर एस लिख दिया। फिर यहाँ है कार्गो तो कार्गो तो सिंगुलर होता है तो हमने उसको चेंज करके क्या कर दिया? कार्गोज तो ये प्लूरल में बदला, इसलिए हमने यहाँ पर पी लिख दिया। यहाँ पर था थीफ सिंगुलर होता है तो थीफ प्लूरल होता है तो क्या हो जाता है? थीव्स तो क्योंकि हमने प्लूरल में चेंज किया, इसलिए हमने यहाँ पर पी लिख दिया। फिर यहाँ है मंकी मंकी सिंगुलर होता है और मंकी का प्लूरल क्या होता है? मंकीज तो हमने यहाँ पर मंकीज लिख दिया तो ये ये हमने मंकीज में चेंज किया तो ये प्लूरल सेंटेंस है, इसलिए हमने यहाँ पर पी लिख दिया। ठीक है? तो ये जो मैंने आपको पूरी एक्सरसाइज बताई है चैप्टर नंबर सिक्स की A B C and D ये आप अपने नोटबुक में कंप्लीट कर लेंगे। और अगर आपके पास बुक अवेलेबल है तो आपको बुक में भी करना है। तो ये हमारा चैप्टर नंबर सिक्स कंप्लीट हो गया। अगर इस चैप्टर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, आपको मुझसे कुछ भी पूछना हो तो आप मुझसे लाइव क्लास में पूछ सकते हैं। मिलेंगे फिर हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास में। बाय।